नमस्कार दोस्तों,वायरल न्यूज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दाद, खाज और खुजली की समस्या आम हो गई है। अगर देखा जाए तो इस समस्या से 90% लोग पीड़ित हैं। इस बीमारी की मुख्य जड़ है हमारा पहनावा। हम आजकल के कल्चर में बहुत टाइट कपड़े पहनते हैं और हमारा पसीना सूख नहीं पाता, या जब हम नहाने के बाद कपड़े पहनते हैं तो जल्दबाजी में पहन लेते हैं और वो गीली हो जाते हैं। जिस जगह पर गीलापन बना रहता है उसी जगह पर फंगस अटैक कर देता है और दाद का जन्म हो जाता है। इसका अगर उपचार न किया जाए तो ये बहुत ही भयंकर रूप धारण कर लेता है और पूरे शरीर में फैलता रहता है। आज मैं आपको जो उपचार बताने जा रहा हूँ वो भयंकर से भयंकर दाद, खाज और खुजली को सिर्फ 3 दिन में जड़ से खत्म कर देता है। आवश्यक सामग्री: नींबू का 20 रुपए ग्राम, हल्दी 3 चुटकी, एलोवेरा जेल 10 ग्राम और पपीते का दूध। योग विधि: इस सभी चीजों को आपस में अच्छी तरह से मिला लें। इसके बाद आपको जिस जगह पर दाद, खाज और खुजली की समस्या है उस स्थान पर लगाकर 1 घंटे के लिए छोड़ दें। 1 घंटे बाद इसे अच्छी तरह से साफ कर पपीते का दूध लगा लें। इसे भी 1 घंटे तक लगा रहने दें और 1 घंटे बाद इसे साफ कर किसी मोइस्चराइजर का प्रयोग करें जिससे आपकी त्वचा नरम बनी रहे। इसका प्रयोग दिन में 2 बार सुबह शाम करना है। ऐसा करने से कितना भी भयंकर दाद आपका सिर्फ 3 दिन में जड़ से खत्म हो जाएगा। यह आजमाया हुआ उपचार है। सावधानियां: जिस जगह पर आपको यह बीमारी है, इस स्थान पर किसी तरह का साबुन या शैम्पू का प्रयोग बिल्कुल न करें।